तो दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपसे डिस्कस करने वाला हूं कि क्या ट्वेल्थ की क्लास कॉमर्स से पास करने के बाद क्या BSc Chemistry का जो कोर्स है उसे किया जा सकता है कि नहीं। हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हो Educational Words Touch चैनल। तो दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपसे BSc Chemistry Course के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं। और दोस्तों, अगर आपने 12th की क्लास को पास कर लिया है और अगर आपको ये जानना है कि 12th की क्लास को पास करने के बाद आखिर कौन-कौन से कोर्सेस होते हैं, तो मैंने उन वीडियोस का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। आप इस वीडियो के ख़त्म होने के बाद उन वीडियोस को भी ज़रूर देखिएगा। तो चलिए अब हम अपनी इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो आप में से कई स्टूडेंट्स का दोस्तों ये डाउट होता है कि can I do BSc Chemistry course after 12th commerce, यानी कि 12th की क्लास कॉमर्स से पास करने के बाद क्या BSc Chemistry का जो कोर्स है उसे किया जा सकता है कि नहीं। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ, जी नहीं। आप 12th की क्लास कॉमर्स से पास करने के बाद आप जो BSc Chemistry का जो कोर्स है उसे आप नहीं कर सकते। अगर मैं आपसे BSc Chemistry Course का एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया आपसे मैं डिस्कस करूं तो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया दोस्तों यह कहता है कि आपको जो 12th की क्लास है उसे आपको पास करनी पड़ेगी। आपको 12th की क्लास आपको साइंस के सब्जेक्टों के साथ आपको पास करनी पड़ेगी। साइंस के सब्जेक्ट फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथमेटिक्स या बायोलॉजी हो सकते हैं। तो 12th की क्लास को पास करने के बाद ही आपको इस कोर्स में एडमिशन मिल सकता है। अगर मैं आपसे BSc Chemistry Course के बारे में आपसे मैं डिस्कस करूं तो BSc Chemistry Course एक 3 साल का अंडर ग्रेजुएट कोर्स होता है, जिसमें कुल 6 सेमेस्टर होते हैं और एक सेमेस्टर की जो लेंथ होती है वो दोस्तों 6 महीने तक की होती है, जो कि आज के टाइम में कई सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो इस कोर्स को करते हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो में मैंने आपसे BSc Chemistry Course के बारे में आपसे मैंने इस वीडियो में डिस्कस किया है। मुझे लगता है कि आपको इस वीडियो के माध्यम से काफ़ी अच्छी जानकारी आपको प्राप्त हुई होगी। और अगर आपको किसी भी प्रकार का कोई डाउट है तो दोस्तों आप नीचे मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो, नहीं तो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और भी कई सारे कोर्सेस के बारे में वीडियोस मिल जाएंगी, आप उन्हें वहां जाकर भी देख सकते हो। तो अंत में दोस्तों, अभी आपको जय वीडियो कैसी लगी? अगर आपको जय वीडियो पसंद आई है तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। धन्यवाद।